जय हिंद दोस्तों, आज जो है Indian Geography का सीरीज लेकर आए हैं हम, जो कि जितने भी जितने भी पेपर में पूछा गया है, रेलवे हो, एसएससी हो, सीजीएल जो भी है, उसको हम लोग कवर करेंगे, वो भी मैप से। तो आइए हमारे साथ जुड़िए। जो क्वेश्चन आपका है पहला, कितने भारतीय राज्यों की सीमाएँ नेपाल से जुड़ी हुई हैं? तो इसका आंसर तो हो जाएगा आपका डी, पाँच राज्यों से जुड़ी हुई है। कितने से? तो पाँच से। तो आइए मैप पे देखते हैं हम लोग। मैप जो है आपका, देखिए यहाँ पे मैप में जो है पहला है यहाँ पे रेड सा लगा है, तो यह है उत्तराखंड, दूसरा आपका है उत्तर प्रदेश, तीसरा ये जो है बिहार, उसके बाद यहाँ पे जो साझा कर रहा है वेस्ट बंगाल, उसके बाद ऊपर जो है यह सिक्किम से साझा कर रहा है। ठीक है, तो ये हो गया आपका सिक्किम से, ये सिक्किम से है, ये आपका उत्तराखंड से हो गया, इसके बाद ये उत्तर प्रदेश से बॉर्डर जो साझा कर रहा है ये वाला, और ये जो है बिहार से कर रहा है। उसके बाद देखिए यहाँ पे वेस्ट बंगाल से, तो कितने से कर रहा है? पाँच से कर रहा है। अब चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो जो है, लक्षद्वीप समूह और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के समुद्र तट तट सहित भारत की समुद्र तट की लगभग कुल लंबाई क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पचहत्तर सत्रह किलोमीटर। अब इसको मैप से देखते हैं हम लोग। मैप में अब देखिए यहाँ से जो लेकर ये बाउंड्री है ना, देखिए आपकी जो आपकी जो ये बाउंड्री है ये पूरा लेकर, तो यह है आपकी इकसठ सौ किलोमीटर। कितना है? तो यह है इकसठ सौ किलोमीटर। लेकिन ये लेकिन आपका ये देखिए ये हो गया अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप, दोनों को मिला के है सतहत्तर, आपका सतहत्तर पचहत्तर सत्रह है। ठीक है, कितना है? पचहत्तर सत्रह है। तो अगले आप चलते हैं हम लोग अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चौथा आपका क्वेश्चन जो है, भारत पूरी तरह से पृथ्वी के डॉट डॉट गोलार्ध और भाग में स्थित है। तो इसका हो जाएगा आपका उत्तरी पूर्वी, ऑप्शन ए हो जाएगा उत्तरी पूर्वी। अब इसको हम लोग मैप में देखते हैं कि मैप में कैसे दिखाया गया है। तो आइए मैप में देखते हैं। तो देखिए थोड़ा जूम कर दे रहे हैं। अब देखिए ये जो है आपका जीरो लाइन है, ठीक है, इसके ऊपर देखेंगे हम लोग, ये आपका ये आपका हो गया नॉर्थ, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया आपका ईस्ट, उधर आपका ये हो गया वेस्ट। तो आप देखिए ये जो इंडिया जो है, इंडिया का लोकेशन जो है आपका किसमें है, तो नॉर्थ ईस्ट में। किसमें है? नॉर्थ ईस्ट में। इंडिया जो है ये इंडिया का लोकेशन है नॉर्थ ईस्ट में, तो आपका हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट। इसमें हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट में। अब चलते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है भारतीय मानक समय आईएसटी ग्रीनविच मध्य समय जीएमटी से डॉट डॉट आगे है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी पाँच घंटे तीस मिनट। अब इसको समझते हैं कि कैसे होगा, तो इसके लिए हम चलते हैं आपके मैप पे, मैप पे ही समझा देंगे हम। आप देखिए, अब देखिए यहाँ पे आपका ये जो है क्या है, देशांतर है, और एक देशांतर, एक अगर एक देशांतर रेखा एक एक डिग्री के अंतर पर है तो या तो एक, एक देशांतर रेखा चलेंगे तो हम चार मिनट या तो एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर चलेंगे। चूँकि हमारा जो है साढ़े बयासी डिग्री पे है, कितना पे है, साढ़े बयासी डिग्री पे है, तो साढ़े बयासी डिग्री में आप चार का गुणा मल्टीप्लाई करेंगे तो आज आ जाएगा आपका तीन सौ तीस, तीन सौ तीस मिनट। तो अब इसको क्या कर लेंगे हम लोग, तीन सौ तीस मिनट को घंटा में चेंज कर लेंगे तो साठ से भागा दे देंगे। जब भागा दे देंगे हम लोग तो पाँच हावर्स और तीस मिनट आ जाएगा। ठीक है, अब अगले चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय समय, भारतीय मानक समय को सटीक ढंग से दर्शाता है, तो जीएमटी से इसका प्लस तीस डिग्री। ये नहीं कि आप लोग इस पे गौर कीजिएगा कि यहाँ पे जीएमटी से माइनस पाँच हावर्स तीस मिनट है, तो माइनस में हम नहीं लेंगे इसको, हमेशा क्या लेंगे, प्लस में लेंगे। तो यहाँ पे हो गया आपका। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर अगला क्वेश्चन है, एकमात्र भारतीय राज्य कौन सा है जिसकी सीमा सिक्किम राज्य से जुड़ी है? तो सिक्किम राज्य से कौन जुड़ा है, तो यह आपका हो जाएगा पश्चिम बंगाल। कौन हो जाएगा? पश्चिम बंगाल। तो इसको हम लोग मैप में देखते हैं कि देखिए आप लोग मैप पे यहाँ पे, तो मैप को थोड़ा हम जूम कर दे रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए सिक्किम जो है, सिक्किम का बाउंड्री केवल किससे लग रहा है आपका, वेस्ट बंगाल से। यहाँ देखिए वेस्ट बंगाल से सिर्फ नीचे लग रहा है, चूँकि बिहार का आपका पीला वाला है और ये अदर है, और इसका जो बाउंड्री यही है, क्या है ये जो दिया गया है रेड, तो सिक्किम का बाउंड्री किससे लग रहा है, वेस्ट बंगाल से लग रहा है। ओके, चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अब क्वेश्चन जो है, रेड क्लिफ रेखा किन दो देशों के बीच की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है? तो रेड क्लिफ रेखा किससे है आपका? भारत और पाकिस्तान के बीच। कौन सा है? भारत और पाकिस्तान के बीच। भारत और पाकिस्तान के बीच। और भारत और पाकिस्तान के बीच जो बाउंड्री साझा करता है वह है आपका तेईस सौ तेईस किलोमीटर, तैंतीस तेईस किलोमीटर। कितना है? तैंतीस तेईस किलोमीटर। अब देखिए भारत और चीन के बीच कौन सा है रेखा, कौन सा विभाजन करता है? यह है मैकमो मैकमोहन मैकमोहन रेखा। कौन सा है? मैकमोहन रेखा। और इसका जो है चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर है। चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर का बाउंड्री शेयर करता है, जबकि भारत और बांग्लादेश के बीच आपका, भारत और बांग्लादेश के बीच चालीस छियानवे किलोमीटर। और इसी को शून्य रेखा द्वारा विभाजन होता है। यह किससे होता है? शून्य रेखा द्वारा। आपका भारत और नेपाल के बीच जो है सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की बाउंड्री शेयर होती है। कितना? सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर। अब चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, मैप से कवर कर लेते हैं। तो मैप से क्या करेंगे, देखिए आपका आपका जो है पाकिस्तान या पाकिस्तान और इंडिया से क्या है, पाकिस्तान और इंडिया से आपका रेड क्लिफ है, रेड क्लिफ है, रेड क्लिफ है। और आपका इंडिया और अफगानिस्तान से, इंडिया अफगानिस्तान से कौन सा है बाउंड्री? तो इंडिया अफगानिस्तान से आपका डूरंड रेखा है। कौन सा है? डूरंड रेखा, डूरंड रेखा है। उसके बाद इधर आते हैं हम लोग चाइना, चाइना के बीच आपका है मैकमोहन रेखा। ओके, चलते हैं अब अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है आपका, भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा क्या कहलाती है? तो यह क्या कहलाती है आपकी? रेड क्लिफ रेखा कहलाती है। अब देखिए डूरंड रेखा जो है भारत और अफगानिस्तान के बीच में है। भारत और अफगानिस्तान के बीच में कौन है? सा है डूरंड रेखा। उसके बाद मैनरहीम रेखा जो है आपका सोवियत संघ, रूस और फिनलैंड के बीच, और फिनलैंड के बीच। हिंडनबर्ग जो है, ऑप्शन डी जो है हिंडनबर्ग, हिंडनबर्ग जो है जर्मनी और पोलैंड के बीच में है।
जर्मनी और पोलैंड के बीच में। इस तरह आपका चारों ऑप्शन का सॉल्यूशन हो गया। अब चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत की सात बहनों सेवन सिस्टर ऑफ इंडिया के अंतर्गत शामिल नहीं है? तो देखिए यहाँ पे मेघालय हो जाएगा, नागालैंड है, अरुणाचल प्रदेश है, लेकिन सिक्किम नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सिक्किम हो जाएगा। लेकिन चलते हैं हम लोग मैप से समझते हैं इसको कि कौन कौन सा आपका है। तो चलेंगे, अब चलिए मैप को थोड़ा हम लोग जूम कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अब देखिए पहला जो है आपका ऊपर जो है अरुणाचल प्रदेश, तो यह सेवन सिस्टर में है। उसके बाद दे, देखिए आ जाएंगे नागालैंड, उसके बाद नीचे है आपका मणिपुर, नीचे है मिजोरम, उसके बाद आपका देखिएंगे ये त्रिपुरा है, उसके बाद ये है मेघालय, ठीक है, और एक है कौन सा, तो असम है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, सिक्किम देखिए, सिक्किम यहाँ है, तो यह सिक्किम की बाउंड्री इससे नहीं है। सेवन सिस्टर यहाँ से जो है उसको और यहाँ से ऐसे करते हुए ये जो आपका है सेवन सिस्टर में है, सेवन सिस्टर में है, ठीक है। तो यहाँ से मैप से कवर आपका हो गया। अब चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश की भूसीमा भारत, भारत से जुड़ी नहीं है? तो देखिए इसका जो हो जाएगा, इसको भी हम लोग कैसे समझेंगे, मैप से समझेंगे, लेकिन इसका आंसर जो है ताजिकिस्तान, ताजिकिस्तान, ताजिकिस्तान है, क्योंकि बांग्लादेश आपके भारत से, से शेयर करता है, उसके बाद चीन भी करता है, म्यांमार भी करता है। अब इसको मैप से देखते हैं कि कौन-कौन सी आपके बाउंड्री शेयर होती है। तो मैप पे चलते हैं हम लोग, चलो जूम करके देख लेते हैं इसको। तो देखिए आपका इधर जो है अफगानिस्तान, आपका पाकिस्तान हो गया, अब अफगानिस्तान हो गया, उसके बाद चाइना हो गया, उसके बाद आपका म्यांमार हो गया, बांग्लादेश है और भूटान है, लेकिन इसमें ताजिकिस्तान नहीं है। तो यहाँ से मैप से हो गया आपका कवर। अब चलते हैं हम लोग अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, लेकिन इससे पहले क्या करते हैं, इमेज को इरेज कर लेते हैं।
निम्नलिखित में से किस शहर को पूर्व का स्कॉटलैंड कहा जाता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा शिलोंग। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, इसका आंसर हो जाएगा शिलोंग। अब चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। काठियावाड़ प्रायद्वीप डॉट डॉट का भौगोलिक और सांस्कृतिक विस्तार है, तो यह कहाँ है? राजस्थान में है। तो राजस्थान देखते हैं मैप पे कहाँ है एग्जैक्ट लोकेशन। तो चलिए मैप पे दिखाते हैं आपको राजस्थान। अब इस इमेज को थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं। आपका राजस्थान जो है, ये इमेज में क्या है, आपका बाउंड्री जो है राजस्थान है। राजस्थान का कुछ लोक नृत्य भी फेमस है, जैसे घूमर है, सुईसीनी है, घूमर है, सुईसीनी है, अब पनिहारी है। कौन सा है? पनिहारी। यह इम्पार्टेंट क्या है, यहाँ की लोक नृत्य है। तो यहाँ से ये क्वेश्चन आपका कवर हो गया मैप से। अब चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से किस राज्य की भूसीमा नेपाल से जुड़ी नहीं है? तो नेपाल से कौन सा नहीं जुड़ा है आपका? तो इसका हो जाएगा झारखंड। कौन सा हो जाएगा आपका? झारखंड हो जाएगा। नेपाल से कौन नहीं जुड़ा है? तो नेपाल से झारखंड नहीं जुड़ा है। तो इसके लिए हम लोग मैप पे चलेंगे कि नेपाल से कौन सी कौन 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 सी बाउंड्री नेपाल जो है भारत के राज्य से शेयर करती है। तो मैप पे चलते हैं हम लोग। तो मैप को हमने जूम कर लिया है। तो देखिए ऊपर जो है आपका यहाँ पे उत्तराखंड है, ऊपर सबसे उत्तराखंड, उससे जस्ट सटा हुआ आपका उत्तर प्रदेश बाउंड्री शेयर कर रहा है। उसके बाद देखेंगे कि नीचे जो है आपका यह बिहार है तीन नंबर पे। और उसके बाद देखेंगे थोड़ा सा यहाँ पे कौन सा है आपका, तो ये है चार पे आपका वेस्ट बंगाल है। ऊपर थोड़ा सा सटा हुआ बाउंड्री है कौन सा, सिक्किम है। चूँकि पहले जो था बिहार जो है झारखंड था बिहार में ही, तो पहले शेयर करता था, लेकिन अब झारखंड जो है बिहार से अलग हो गया है, इसलिए बाउंड्री झारखंड नहीं शेयर करता है। पहले भी ये वेस्ट बंगाल ही शेयर करता था और बिहार। और देखिए यहाँ पे नीचे जो है आपका झारखंड है, तो झारखंड यहाँ पे बाउंड्री शेयर नहीं करता। ओके, चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इससे पहले हम क्या करते हैं, इसको इरेज कर लेते हैं, क्योंकि बार-बार आप लोगों को इमेज दिखाना पड़ रहा है मैप से। तो भारत के इनमें से किस राज्य की सीमा महाराष्ट्र की सीमा से जुड़ी नहीं है? तो महाराष्ट्र की सीमा किससे नहीं जुड़ी है? तो यह है उड़ीसा से नहीं जुड़ी है। किससे नहीं है? ऑप्शन नंबर बी उड़ीसा से नहीं जुड़ी है। लेकिन क्या करेंगे हम लोग, इसको मैप से कवर करेंगे कि महाराष्ट्र की सीमा एग्जैक्ट किससे किससे जुड़ी हुई है। तो चलते हैं हम लोग मैप पे। देखिए यहाँ पे जो हरा जो बाउंड्री है ये वाला, ये कौन सा है? आपका महाराष्ट्र है, ठीक है। तो महाराष्ट्र से किससे किससे लग रहा है? तो यहाँ पे देखेंगे आपका तेलंगाना से है और छत्तीसगढ़ से है। इसके बाद ऊपर देखेंगे मध्य प्रदेश से है, इसके बाद गुजरात से है। ऊपर देखेंगे यहाँ पे तो ये पूरा ये पूरा बाउंड्री के किससे है, फिर से देखते हैं हम लोग इसको। ये हरा वाला जो है, हरा जो है ये आपका महाराष्ट्र है। तो ऊपर जो बाउंड्री है आपका मध्य प्रदेश है। यहाँ पे जो बाउंड्री शेयर है ये आपका छत्तीसगढ़ है। उसके बाद ये देखिए आपका ये तेलंगाना है। उसके बाद ये यहाँ से है आपका गुजरात, कौन सा है? गुजरात। नीचे जो है आपका, नीचे आपको दिखाई नहीं दे रहा है इसलिए क्या कर दे रहे हैं, जूम को छोटा कर दे रहे हैं। नीचे कौन सा है? तो यह है आपका ये पूरा कर्नाटक है। कौन सा है? कर्नाटक है। तो कर्नाटक से मुंबई जो है कि बाउंड्री शेयर करती है। चलते हैं अब अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इससे पहले क्या करते हैं हम, इसको इरेज कर लेते हैं। क्वेश्चन है आपका, भारत देश देश का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो दक्षिणतम बिंदु आपका कौन सा हो जाएगा? Indira point. Option number D जो है आपका हो जाएगा इंदिरा पॉइंट, ठीक है। तो इंदिरा पॉइंट हो जाएगा, लेकिन अब इसको हम लोग करेंगे मैप से कवर। तो मैप, अब देखिए इसको मैप से समझते हैं। तो आपका ये आपका दक्षिणी बिंदु हो गया यहाँ पे इंदिरा पॉइंट। अब इसमें और समझने वाली बात है कि देखिए ज़मीनी सीमा जो है, ज़मीनी सीमा की लंबाई कितना है? पाँच हज़ार पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर, ठीक है। और जो है आपका दक्षिण से दक्षिण से उत्तर यह जो है दूरी, नॉर्थ से साउथ जो है, चूँकि यह है इंदिरा कॉल से हिंद महासागर के बीच, यह है बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। कितना है? बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। अब देखेंगे हम लोग पूर्व से पश्चिम, ये जो दूरी है आपका गौर माता से किबूती के बीच में, तो यह आपका है उनतीस सौ तिरानवे किलोमीटर, उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। ठीक है, तो यहाँ से एक क्वेश्चन आपका हो गया। अब अब देखते हैं हम लोग कि जो भारत का मुख्य भाग जो है आठ डिग्री चार मिनट, आठ डिग्री चार मिनट, यहाँ पे देखिए आठ डिग्री चार मिनट है। उसके बाद भारत का आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश। यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि हमने बताया था पहले ही कि भारत जो है कि आपका exact location north north east है, तो यहाँ पे हम लोग ये नहीं कहेंगे कि साउथ नॉर्थ, यहाँ पे जब भी चलेगा नॉर्थ चलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश है, जबकि आपका आपका देशांतर जो है अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी से अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी से देशांतर से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर, संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। तो यहाँ पे भी हमने बताया था कि चूँकि इंडिया का लोकेशन जो ऐसे है तो नॉर्थ ये है, इसके उप, इसके ऊपर है, तो यहाँ पे नॉर्थ था और यहाँ पे क्या था, ईस्ट था। न, नहीं तो नहीं समझ में आ रहा है तो हम पहले ही बताए थे आपको इमेज में कि नॉर्थ ईस्ट है, इसलिए हम लोग क्या लेंगे, इधर की डिस्टेंस ईस्ट लेंगे, ये, ये जो है होगा आपका, ये, ये जो होगा आपका नॉर्थ होगा, यहाँ का क्या होगा, ईस्ट होगा। ठीक है, तो हम जब भी लेंगे जो भारत का मुख्य भाग होगा तो आप लोग कभी भी ध्यान दीजिएगा, आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश है, जबकि देशांतर जो है अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर है। और क्षेत्रफल जो है इंडिया का बत्तीस हजार बत्तीस लाख सत्ताईस हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। ठीक है, चलते हैं अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस अब देखिए क्वेश्चन समाप्त हो गया। इसी तरह हम लोग पंद्रह का सेट लाते रहेंगे, जो कि आपके जितने भी एग्जाम में पूछा गया सब कवर कर लेंगे हम लोग मैप से। अपना प्यार और आशीर्वाद हम हमारे ऊपर बनाए रहिए। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। ओके, जय हिंद, थैंक यू.